तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं जिन samsung galaxy में जिसमें एंड्रॉइड 11 का अपडेट आ चुका है या कह सकते हैं वन यूआई 3.0 या 3.1 का अपडेट आ चुका है दोस्तों, उसके अंदर के मैं आपको तीन ऐसे हिडन फीचर बताने वाला हूं या कह सकते हैं तीन आपको अमेजिंग टिप्स बताने वाला हूं या कूल फीचर बताने वाला हूं जिसको आप यूज़ करेंगे तो आपको डेफिनेटली मजा आएगा और आपको यूज़ करने में भी बहुत अच्छा लगेगा। दोस्तों ये फीचर क्या है, कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज़ करना है, तो आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। दोस्तों सबसे पहला जो हिडन फीचर या बोल सकते हैं कूल टिप बताने वाला हूँ, उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल की गैलरी पे। गैलरी पे जाएंगे दोस्तों, सबसे पहले क्या होता था, जब आप कोई भी फोटो अपनी शेयर करते थे या वीडियो शेयर करते थे जो कि आपने अपने मोबाइल से शूट करी है, वहाँ पर आपकी लोकेशन इन्फॉर्मेशन भी आती थी कहाँ पर उन्होंने ये पिक्चर खींची है या वीडियो क्लिक करी है। बट अगर आप नहीं चाहते कि किसी को अपनी इन्फॉर्मेशन जाए कि कहाँ आपने फोटो या वीडियो बनाई है, तो उसके लिए आपको एक नया फीचर मिल गया है या बोल सकते हैं हिडन टिप मिल गई है। जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आने के बाद अपनी कोई भी वीडियो, फोटो या वीडियो को शेयर करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है रिमूव लोकेशन डाटा, जो कि पहले नहीं आता था। अगर आप इस पर क्लिक करके अपनी फ़ोटो या वीडियो को सेंड करेंगे किसी को भी, तो आपकी वहाँ पर लोकेशन इन्फॉर्मेशन नहीं जाने वाली, किसी को पता ही नहीं चलेगा आपने कोई भी फ़ोटो या वीडियो कहाँ पर क्लिक करी थी और कब खींची थी। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर सेव हो जाएगी दोस्तों, जो कि बहुत शानदार मुझे ये फीचर लगा। अगर नहीं चाहते थे कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि हम नहीं बताना चाहते कि हमने फ़ोटो या वीडियो कहाँ क्लिक करी है, तो आप उसको यहाँ पर क्लिक करके भेज सकते हैं। इस रिमूव डेटा पर क्लिक करके भेज देंगे तो आपकी लोकेशन किसी को वहाँ पर पता नहीं लगने वाली। तो दोस्तों दूसरा जो फीचर है वो भी है शेयरिंग को लेके। दोस्तों दूसरी जो टिप या फीचर है, जब आप यहाँ पर कोई भी अपनी फ़ोटो या वीडियो को शेयर करने जाते हैं दोस्तों, नीचे आपको देखेंगे यहाँ प्री डिफाइंड बहुत सारी ऐप मिलती हैं, बट आपको कोई चुनिंदा ऐप्स या कुछ ऐप्स में ही आपको यहाँ पर शेयर करना है। लाइक आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम पे ही शेयर करना है और कहीं नहीं करना, तो आपको सिंपल यहाँ पर क्या करना है, जो नया फीचर मिला है आपको यहाँ पर थोड़ी देर प्रेस करके रखेंगे तो आप यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है, pin chat, pin feed, pin story. अगर आपको स्टोरी भी डालना है तो स्टोरी पे क्लिक कर लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पर स्टोरी पे क्लिक कर दिया तो आप यहाँ पर देखेंगे स्टोरी का यहाँ पर पिन बन के आ गया, आपको दिख रहा होगा ये पिन का निशान। जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो ये यहाँ पर पिन पे जाएगा। अब ये पिन बन के आ गया, मतलब कि अब जब भी मैं इसको शेयर करूँगा, जो पिन वाला जो मैंने जिनको पिन करा हुआ है वो वहाँ से हिलने नहीं वाला, नहीं तो सब ऐप ऊपर नीचे हो जाती हैं, बट ये नहीं करने वाला। तो आपको ये अच्छा ऑप्शन मिलने वाला है दोस्तों। आप यहाँ पर कितनी भी चाहे ऐप्स को पिन कर सकते हैं। लाइक आपको यहाँ पर व्हाट्सअप को भी पिन करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, आपको दिख रहा है यहाँ पर पिन का ऑप्शन मिल रहा है, आपको सिंपली यहाँ पिन कर लेना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये व्हाट्सअप के दोनों पिन हो गए। ऐसा करके आपको जो जो पिन करना हो, आपको लाइक फेसबुक पे शेयर करना है तो आपको यहाँ फेसबुक पे क्लिक करना है, यहाँ पर पिन एज सेट प्रोफाइल करना है। ये आपको स्टोरी दी गई है, आपको जिस हिसाब से पिन करना है आपको यहाँ पर कर लेना है, लाइक पिन स्टोरी। तो आप ये देखेंगे जो लेटेस्ट पिन करोगे वो सबसे आते जाएगा, फिर बाद में सब पिन होते जाएंगे। बट ये है कि जिनको आपने पिन कर दिया वो हटने नहीं वाले। आप जितनी बार भी कोई सी भी फ़ोटो या वीडियो पे जाएंगे तो वो आपको हर बार आपको सेम लोकेशन पे ही मिलने वाले हैं, अब वहाँ से वो हिलने नहीं वाले। जब तक आप पिन उसको अनपिन करना हो तो आपको वापस यहाँ क्लिक करना होगा, फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है अनपिन का, तो आप उसको अनपिन भी कर सकते हैं दोस्तों। ये वाला जो फीचर है मुझे बहुत ही शानदार लगा दोस्तों, उसके बाद जो तीसरा टिप बताने वाला हूँ जो कि लास्ट है दोस्तों, उसके लिए आपको करना क्या हो, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ जाना है आपको वॉलपेपर्स पे। वॉलपेपर में आने के बाद आपको यहाँ जाना है गैलरी में। गैलरी में आने के बाद आपको यहाँ पर कोई सी भी अपनी एक फ़ोटो को पिक कर लेना है जिसको आपने अपने वॉलपेपर में या होम स्क्रीन पे आपको लगाना हो। तो लाइक मैंने ये वाला फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ से करा उसको डन। डन करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना होम स्क्रीन पे। होम स्क्रीन पे आएंगे दोस्तों, ये आपको देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता था, पहले आप यहाँ से डायरेक्ट फोटो को यहाँ पर एडजस्ट कर सकते थे, बट आपको एक नया ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है। आप देखेंगे लास्ट में ये आपको फुल स्क्रीन के लिए मिल रहा है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब आपको ये रियल एक्सपीरियंस देने वाला है, क्योंकि फुल स्क्रीन पे आपको फोटो या वॉलपेपर आपका ऐसा लगने वाला है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर जूम इन जूम आउट करके उसको पूरी तरह से यहाँ पर सेट कर सकते हैं। और नीचे आपको यहाँ पर सेट ऑन होम स्क्रीन का ऑप्शन आ रहा है। जैसा आप यहाँ पर क्लिक करेंगे सेम फोटो आपको वहाँ पर दिखने वाला है। सिंपली आप यहाँ पर सेट एज होम स्क्रीन कर देंगे तो यही का यही बिल्कुल सेम जैसा आपने उसको एडजस्ट करा है वैसा वहाँ पर आपको दिखने वाला है, जो कि पहले ये ऑप्शन पर नहीं था। आफ्टर वन ui 3.1 आपको ये अपडेट मिल गया है दोस्तों। उम्मीद है उम्मीद है कि जो मैंने आपको तीन हिडन फीचर बताए आपको हम पसंद आए होंगे दोस्तों। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये फीचर कैसे लगे दोस्तों, और आपको लगता है कि इसके अलावा भी कुछ हिडन फीचर्स या टिप जोड़े गए हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।